हेलो स्टूडेंट्स, आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। मैं आपकी लाली मैडम आ गई हूँ Magnet Brains की ओर से आपको हिंदी पढ़ाने। जी हाँ प्यारे बच्चों, आ, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो पाठ छह के बहुविकल्पीय प्रश्न। जैसा कि Previous Video में हमने देखा कि किस तरह से हमने पाठ पढ़ा, उसके बाद कविता को जाना, व्याख्या की, है ना, और उसके बाद हमने पाठ्य पुस्तक के पीछे वाले प्रश्नोत्तरों का भी समाधान किया। आपने अपने विचार भी दिए, बहुत अच्छे थे। आज हम चलेंगे उसी पाठ के पाठ दंतुरित मुस्कान के एमसीक्यूज अर्थात बहुविकल्पीय प्रश्न। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से अच्छे से बैठिएगा। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूं, बी इन एक्टिव मोड, है ना। हमें एक्टिव लिसनर बनना है, पैसिव लिसनर नहीं कि चलो आवाज तो आ रही है सुन लेते हैं, लेटे लेटे ही सुन लेते हैं, दूर रख दिया कहीं भी सुन रहे हैं चल रहा है, ऐसा नहीं। बी फोकस्ड, है ना, बिल्कुल ध्यान केंद्रण के साथ हमें पढ़ाई करनी है। So can we start? Yes, चलिए चलते हैं एमसीक्यूज की तरफ और देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। देखिए, दंतुरित मुस्कान कविता में कौन सा गुण है? बताइए कौन सा गुण है? माधुर्य, प्रसाद, ओज। माधुर्य एवं प्रसाद। कैसा लगा आपको? मधुरता थी, ओज था, ऐसे उमंग जोश उत्साह जैसा कुछ था, या ओज था अकेला, या प्रसाद था, या माधुर्य एवं प्रसाद था? हम्म, ठीक है, ओके, बिल्कुल सही जवाब आपने कहा माधुर्य एवं प्रसाद। वेरी नाइस। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दूसरा है, दंतुरित मुस्कान कविता में कौन सा रस है? अब बताइए दंतुरित मुस्कान में कौन सा रस है? यहां पर देखिए आप समझ जाएंगे, श्रृंगार रस अर्थात प्रेम से संबंधित, भक्ति रस अर्थात पूजा अर्चना से संबंधित, शांत रस मीन्स निर्वेद, कोई वेदना नहीं, या फिर वात्सल्य, मां और बच्चे का प्रेम। यस, वेरी गुड, बहुत सही उत्तर है हमारा घ, वात्सल्य रस। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। बच्चे का शरीर कैसा है? कविता के अनुसार हमें देखना है कि बच्चे का शरीर कैसा था। धूल धूसरित, आभूषणों से सजा हुआ, पीतांबर युक्त या सूर्य की आभा से युक्त। छोटा बच्चा जो था वो कहाँ खेल कर आता था और कवि ने उसकी क्या उपमा की थी, क्या तुलना की थी, है ना? जब वो खेल के आता था तो वो कैसा लगता था? यस, क्या बात है, ये हुई ना बात। धूल धूसरित अर्थात धूल से सना हुआ। जब कवि ने कहा था, क्या कहा था? ऐसा लग रहा है मानो उसके धूल से सने हुए गाल और पूरा शरीर लग रहा है जैसे उनकी झोपड़ी में कमल का फूल खिल रहा हो। वेरी नाइस। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। कमल का प्रयोग कवि ने किसके लिए किया है?
अपनी झोपड़ी के लिए, शिशु के हाथों के लिए, शिशु के लिए, या इनमें से कोई नहीं? बताइए, सोचिए। हाँ, झोपड़ी के लिए नहीं, चलो ठीक है, कर देते हैं इसको क्रॉस। शिशु के हाथों के लिए, शिशु के लिए, अरे वाह, देखते हैं कि इनमें से क्या है। बहुत सही जवाब, वेरी नाइस। तो आपने कहा शिशु के लिए और उत्तर आपका सही आया। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बच्चे के स्पर्श मात्र से क्या परिवर्तन आया? क्या कहा है कविता में? मल्लिका के फूल झरने लगे, या फिर शेफालिका के फूल झरने लगे, या फिर कमल के फूल खिलने लगे, या फिर गुलाब के फूल महक उठे। किसके फूल गिरे थे, किसके फूल खिल रहे थे, कैसा कहा था कवि ने? शेफालिका। अरे वाह, ये हुई ना बात। ऐसे ही आपको सुनना है, ऐसे ही जवाब देते रहना है, ताकि दोनों तरफ से लर्निंग, जब टू वे लर्निंग होती है ना तभी मजा आता है। बिल्कुल, बहुत सही बेटा। अगला प्रश्न है, कविता में झोपड़ी में कमल खिलने का क्या आशय है? किसी की झोपड़ी में कमल का फूल खिल गया, या पैसे कमा लिए, या अमीर हो गए, या गरीबी में आनंद आ गया? क्या अर्थात, क्या आशय है इसका, क्या अभिप्राय है इसका? झोपड़ी में फूल खिलना या गरीबों गरीबी में आनंद आना। ठीक है, किसी की झोपड़ी में कमल के फूल खिल गए, इसका अर्थ ये नहीं है, ऐसा लगा जैसे गरीबी में आनंद की अनुभूति हुई हो। बहुत सही। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कवि को एक टक कौन निहार रहा था? कोई लड़की या कोई किसान, मेहमान या शिशु? बहुत जल्दी जवाब दे दिया, वेरी नाइस, शिशु, बहुत सही, वेरी गुड बेटा। बच्चे की मुस्कान में किसे पिघलाने की शक्ति है? क्या पिघला सकती है बच्चे की मुस्कान कवि के अनुसार, कविता के अनुसार? बर्फ, क्रोध, कठोर व्यक्ति का मन, जिसे कहते हैं ना पत्थर मन है, पत्थर दिल है बिल्कुल, या फिर पत्थर को। हम्म, क्या बात है, आपने बहुत सही जवाब दिया, कठोर व्यक्ति का मन। देखते हैं, यस, <laughs> बहुत सही बेटा, well done, very well done. अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। किसकी मुस्कान इतनी मनमोहक है कि यह मुर्दे में भी जान डाल देती है? कोई जादूगर है क्या? मुर्दे में जान कैसे डाल सकती है? देखते हैं किसकी है। नन्हे से शिशु की, मृतक में भी डाल देती जान, छोटी सी गुड़िया की, या पक्षियों की, या किसी की नहीं? हाँ, यस, नन्हे शिशु की, वेरी नाइस।
अगला प्रश्न है, बच्चे की मुस्कान मुर्दे में जान डाल देती है, इसका क्या अर्थ है? देखते हैं, क्या बीमार व्यक्ति को ठीक कर देती है बच्चे की मुस्कान, या मुर्दे को जीवित कर देती है, या फिर हताश व्यक्ति में आशा का संचार कर देती है। हता, हताश समझते हैं ना बेटा, एकदम निराश, जीवन से हताश, उदास होकर कि ये जीने का तो कोई अर्थ ही नहीं है, ना, ठीक है, या फिर इनमें से कोई नहीं। हम्म, उत्तर गा, यस, बहुत सही जवाब, वेरी नाइस, ये हुई ना बात। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। नन्हे शिशु का शरीर किसकी तरह खिल उठता है? सूरज की तरह, कमल की तरह, चांदनी की तरह, या किसी की नहीं? सूरज की तरह? नो, ओके, कमल की तरह? देखते हैं क्या जवाब है। वाह, वेरी नाइस। चलिए, कविता फसल, अभी हमने देखा दंतुरित मुस्कान का, अब देखते हैं कविता फसल में किसकी महिमा पर प्रकाश डाला गया है? कवि की, पक्षियों की, किसानों की या फसलों की? किसकी महिमा? लाख लाख हाथों की महिमा, किसानों के हाथों की महिमा, महिमा या पक्षियों की, कवि की, किसानों की या फसलों की? हम्म, फसलों की, किसानों की? देखते हैं फसलों की महिमा, क्योंकि फसल नहीं होगी तो हम नहीं होंगे। बहुत सही जवाब। अगला प्रश्न है, मिट्टी का गुणधर्म किसे कहा गया है? जल, फसल, हवा, धूप। मिट्टी का गुणधर्म, गुणधर्म समझते हैं ना, उर्वरकता जो रहती है उसमें क्या आती है, कैसे फसल उत्पन्न होती है, हमने कविता में पढ़ा था। तो क्या परिणाम है मिट्टी के गुणधर्म का? सही, फसल। बहुत सही बेटा। वायु का योगदान किन्हें बड़ा करने में होता है? मतलब वायु किस, कहां, इस कविता के अनुसार वायु का योगदान कहां है? बच्चों को, फसलों को, पेड़ों को या जानवरों को? कविता के अनुसार फसलों को। वाह, क्या बात है मेरे बच्चों, आप तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। अगले चलते हैं, फसलों में किसकी मेहनत छिपी है? कौन मेहनत करते हैं? किसान, बच्चे, कवि या कोई नहीं? कौन उपजाते हैं फसल? किसान। बहुत सही जवाब। ये हुई ना भारतीय बच्चे, वेरी नाइस, वेरी गुड। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कवि के अनुसार फसलें किनका बदला हुआ रूप है? किसका बदला हुआ रूप है? बीज का, खनिज का, पौधों का या सूर्य की किरणों का? देखते हैं, सूर्य की किरणों का, है ना? आपने सुना होगा, विज्ञान में भी पढ़ा होगा, है ना? In the presence of sunlight plants they make their food. जब सूर्य की किरणें पड़ती हैं तभी तो अपना पौधा, ये जो फसलें हैं वो अपना भोजन तैयार करती हैं। बहुत बढ़िया, क्या बात है। फसलें किसके अमृत भरे प्रभाव से सींच कर पुष्ट हुई हैं? बादलों के, तालाब के, नदियों के या नहरों के? किसके बताइए? नदियों के। कविता के अनुसार कई नदियों के, है ना, दिया है ना वहां पर, लाख लाख नदियों के पानी का जादू है फसल। तो हमें कविता के अनुसार उत्तर देना है। शिशु की प्रथम गुरु कौन होती हैं? बहन, नानी, मां या फिर कोई नहीं? प्रथम गुरु किसे माना गया है बेटा? ये तो बिल्कुल सामान्य ज्ञान जैसा क्वेश्चन है और I know कि आप सबको पता होगा। हम्म, प्रथम गुरु माना गया है मां को। वेरी वेल डन, ये हुई ना बात, बहुत सही। अगला प्रश्न है, पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण, इस पंक्ति का क्या आशय है? पहले तो आप ये बताइए पाषाण का क्या अर्थ है? पाषाण मीन्स प्राचीन, और सोचिए पाषाण मीन्स पत्थर। सही जवाब मिल गया आपसे। बच्चों के आगमन से पहाड़ पिघल गए, बच्चे के आगमन से पत्थर पिघल गए, बच्चे के आगमन से कवि का कठोर हृदय भी पिघल गया, या बच्चे के आगमन से सबको हर्ष हुआ, खुशी हुई, प्रसन्नता हुई। तो यहां पर क्या है बताइए? गा। Let me check. बहुत सही, क्लैप फॉर योरसेल्फ, अपने लिए ताली बजा दिया करो कभी। वेरी वेल डन। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। बच्चा कवि को क्यों नहीं पहचान पाया? छोटा बच्चा वो देख रहा था ना, एक टक देख रहा था, तो कवि ने कहा चलो मैं ही अपनी आंखें फेर लूं, नहीं तो तुम थक थक जाओगे। तो बच्चा क्यों देख रहा था? मतलब बच्चा कवि को क्यों नहीं पहचान पाया? क्योंकि उनको पहली बार देख रहा था, क्योंकि उनसे कोई परिचय नहीं हुआ था, क्योंकि कवि बच्चे के जन्म के बाद पहली बार घर पहुंचा था, या उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं? बताइए। हम्म, सभी? ओके, देखते हैं। बहुत सही। <laughs> ये हुई ना बात। ऐसे ही सही सही जवाब देते रहिए। और सही जवाब कब देंगे? जब आप कविता सुनेंगे, व्याख्या सुनेंगे, प्रश्न उत्तरों को अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे और उत्तर देंगे, तब कहीं जाकर हम बहुविकल्पीय प्रश्नों में कंफ्यूज नहीं होंगे, भ्रमित नहीं होंगे। वेरी, बहुत बढ़िया बेटा, वेरी वेल डन। चलिए कवि ने किसे धन्य माना है? स्वयं को, बच्चे की मां को, बच्चे को या या कोई नहीं। धन्य तुम, मां भी तुम्हारी धन्य। इस अतिथि से तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां मां की कराती रही हैं मधुपर्क। बुक है ना आपके पास, उसको देखिए, उसके अनुसार आपको क्या लगता है कि किसे धन्य माना है? स्वयं को, कवि ने अपने आप को धन्य माना है, बच्चे को माना है, बच्चे की मां को माना है, या किसी को भी नहीं? मां तू कितनी अच्छी है, वेरी गुड। देखते हैं, बहुत सही बेटा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कवि ने अपने आप को क्या कहा है? चिर प्रवासी, अभागा, कठोर हृदय या बेरहम? चिर प्रवासी, चिर मतलब समझते हैं, चिर प्रवासी बहुत दिनों बाद कहीं आए हैं और अब मिले हैं, या फिर अभागा या भाग्यहीन जैसे गोपियों ने उद्धव को कहा था, या फिर कठोर हृदय जिसके मन में कोई वेदना नहीं, या फिर बेरहम जिसके मन में कोई रहम ही नहीं, निर्दयी टाइप। क्या माना है कवि ने? हम्म, चिर प्रवासी, बहुत सही। चिर प्रवासी मैं इतर मैं अन्य, वेरी गुड। इस कविता में कौन सी शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है? शब्द शक्ति के लिए मैं पूरा एक वीडियो हम फिर से मिलेंगे कि क्या होती हैं ये शब्द शक्तियां। पहले हम इनमें देखते हैं, अनुमान लगाइए, व्यंजना, लक्षणा, अभिधा या इनमें से कोई नहीं। व्यंजना, क्या इस कविता में व्यंजना की गई है, या फिर लक्षण बताए गए हैं, या फिर सामान्य सी चर्चा की गई है, या कोई नहीं? कौन सी शब्द शक्ति का लग रहा है आपको? अनुमान लगाइए, कौन सी शब्द शक्ति हो सकती है? अभिधा, ओके, वेरी गुड। चलते हैं, फसल कविता में कवि ने किसके बारे में बताया है? फसल के पैदा होने के बारे में, लोगों के परिश्रम के बारे में, मिट्टी की विभिन्नता के बारे में, या सब कुछ? फसल के बारे में भी बताया है, लोगों के परिश्रम के बारे में भी बताया है, मिट्टी की विविधता या विभिन्नता के बारे में भी बताया है। अर्थात उत्तर कौन सा सही होगा? घ, उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त मतलब समझते हैं ना बेटा, उपर्युक्त मतलब जो ऊपर लिखे हैं, निम्नलिखित मींस नीचे लिखे हुए, उपर्युक्त मींस ऊपर वाले, ठीक है। चलिए चेक करते हैं। फसल के पैदा होने के फसल कविता में कवि ने किसके बारे में बताया है, ठीक है, ओके चलते हैं। फसल की पैदावार किसके जादू के कारण होती है? रासायनिक खाद, सरकार का अनुदान, नदियों के पानी या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा ध्यान से प्रश्न को, फसल की पैदावार किसके जादू के कारण होती है? जादू शब्द आया था कविता में, किताब में देखिए, फिर से अपनी बुक देखिए। रासायनिक खाद, सरकार का अनुदान, नदियों के पानी या कोई नहीं। क्या लगता है आपको?
हम्म, रासायनिक खाद? नो, ओके। किसी ने कहा नदियों के पानी का। चलिए चेक करते हैं। बहुत सही, नदियों के पानी का जादू, वेरी नाइस। अगले प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। फसल को किसकी गरिमा बताया गया है? गरिमा शब्द सुना है आपने? डिग्निटी अंग्रेजी में कहते हैं इसको, गरिमा। तो किसकी गरिमा बताया है फसल को? नदियों के पानी की, करोड़ों हाथों के स्पर्श की, या मिट्टी के गुणधर्म की, या सूरज के किरणों की। तो पाठ के अनुसार अर्थात कविता के अनुसार ही हमें उत्तर देने हैं। यहाँ हम कोई जजमेंट नहीं लगा सकते हैं बेटा, क्योंकि ये प्रश्न जो आए हैं वो कौन सी कविता से हैं? अट नहीं रही, सॉरी, दंतुरित मुस्कान और फसल से, ठीक है। इसलिए हमें सिर्फ और सिर्फ कविता के अनुसार ही उत्तर चयन करना है। देखते हैं, करोड़ों हाथों के स्पर्श की गरिमा लिखा है, देख लीजिए सही जवाब। संदली मिट्टी से कवि का क्या आशय है? संदली मिट्टी, लाल मिट्टी, दोमट मिट्टी, काली मिट्टी, मिट्टी के कई रूप होते हैं, है ना। देखते हैं, चंदन वर्णी सुगंधित मिट्टी, या चूल्हा लीपने के काम में आने वाली मिट्टी, या नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी, या पहाड़ों से कटकर आने वाली मिट्टी। नदियों द्वारा मिट्टी लाई जाती है, जब आ, नदियां आती हैं, एक मतलब वो तो नदियां तो बहती जाती है ना, उनके साथ मिट्टी भी तो आती पानी के साथ। ठीक उसी तरह से पहाड़ों से कटकर आने वाली मिट्टी, बरसात होती है, है ना, तो सॉइल इरोजन आपने सुना होगा, कहाँ कहीं हवा के वेग से भी मिट्टी आती है, यहाँ से वहां नदियों के बहाव से भी आती है, पहाड़ों से कटकर आने वाली मिट्टी भी होती है। तो आप बताइए संदली मिट्टी क्या हो सकती है? हम्म, ओके, किसी ने कहा का चंदनवर्णी सुगंधित मिट्टी, ये नदियों द्वारा। चलिए चेक करते हैं। हाँ, बहुत सही जवाब, बहुत सही जवाब, वेरी गुड। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। फसल किसका रूपांतर है? नदियों के पानी का, मिट्टी के गुणधर्म का, रासायनिक खाद का, या सूर्य की किरणों का? किसका रूपांतर है? सूरज की किरणों का। एक पंक्ति है, देखते हैं, तो घा सही जवाब होना चाहिए, घा सही जवाब है, वेरी गुड। अगला प्रश्न, कवि के अनुसार फसल क्या है? मनुष्य के परिश्रम, लगन और शारीरिक श्रम का फल ही फसल है। फल में यदि सा जोड़ देंगे तो फसल हो जाएगा। प्रकृति के जादुई सहयोग का फल, दोनों कथन सत्य हैं, ये क और ख, या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए। मनुष्य के परिश्रम, लगन, शारीरिक श्रम का फल, प्रकृति के जादुई सहयोग का फल, क्या ग दोनों कथन सत्य हैं या फिर घ इनमें से कोई नहीं? ग, लेट मी चेक. बहुत बढ़िया, वेरी वेल डन, बहुत सही जवाब। चलिए आगे चलते हैं। कवि नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या है? यदि आपने जीवन परिचय को ध्यान से सुना था तो आप जवाब बता देंगे। बताइए, श्रीपति मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र, मंडन मिश्र या वैद्यनाथ मिश्र? क्या था उनका नाम? वैद्यनाथ मिश्र। चेक करते हैं। बहुत सही, वेरी गुड। ये रहे हमारे वस्तुनिष्ठ या बहुविकल्पीय प्रश्न जो कि हमारे पाठ दंतुरित मुस्कान और फसल से संबंधित है। ठीक है, आशा करती हूं आपने बहुत अच्छे से सुना है, समझा है। नहीं समझ में आएगा तो फिर से वीडियो देख लीजिएगा, अपनी ही बात है, घर की बात है। ठीक है, तो अब मैं फिर आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी और I know कि आप उसको सुनेंगे, समझेंगे और उसका पालन करेंगे। तो बेटा, Magnet Brains लेकर आया है क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ के लिए ऑनलाइन स्कूल शिक्षा एकदम फ्री, विदाउट एनी कॉस्ट। आप घर बैठे बिठाए बेहतरीन शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, वो भी Magnet Brains के जरिए। और ना केवल हिंदी बल्कि सभी विषयों की ऑनलाइन स्कूल शिक्षा, ना केवल आ, हिंदी या सभी विषय की। और हाँ, एक और बात मैं आपको बता दूं, ना केवल एमपी बोर्ड बल्कि और भी कई राज्य शामिल हैं हमारे Magnet Brains की शिक्षा में। तो आपके जो भी मित्र हैं, सहयोगी हैं, परिचित हैं, उनको कहिए कि Magnet Brains को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, प्लेटफॉर्म पर आएं और शेयर कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि Magnet Brains और ऊंचाइयों पर जाए। कहते हैं ना, एक दूसरे का जब साथ होता है तो सफलता बहुत अच्छी होती है बेटा। तो बिल्कुल कोई आपको चार्ज नहीं देना है, कभी आपको कोई चार्ज नहीं देना है। और ये मस्तिष्क में मत बैठाइएगा कि अभी शायद फ्री होगा, बाद में तो चार्ज लेने लगेंगे। नहीं, एकदम फ्री फ्री फ्री। और आप स्वयं बहुत अच्छे जज हैं, निर्णय आपके हाथ में है कि जो मैं कह रही हूं वो कितना ऑथेंटिकल है, कितना विश्वसनीय है। ठीक है, तो बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।